स्वागत है आपका master of social work पर। मेरा नाम Manjari Tiwari है और मैंने अपना NET JRF qualify किया है social work सब्जेक्ट में। इसके अलावा मुझे चार साल का एक्सपीरियंस है डेवलपमेंट सेक्टर में। ये चैनल जो है इस पर आपको social work से जुड़ी हुई सभी जानकारियाँ मिलेंगी, चाहे वो अपॉर्चुनिटीज हो, NET JRF, PhD या रिसर्च से संबंधित हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, हम डिस्कस करते हैं सोशल पॉलिसी के बारे में। सोशल पॉलिसी, सामाजिक नीति, भारत में किस प्रकार से इसका विकास हुआ, इसके बारे में आज चर्चा करेंगे। ठीक है, तो जैसे हम इंडिया सोशल पॉलिसी की बात करें तो इसे शेप कहाँ से मिला, मतलब ये किस प्रकार से इसने अपना आकार लिया। अगर हम देखें तो ये हमारा जो नेशनल जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, भारत का जो संविधान है, उसमें आप देखेंगे directive principle principles of state policy जो है उसमें आपको ये देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर जो है कि सोशल पॉलिसी से रिलेटेड जो चीज़ें हैं उनको लेखित किया गया है ना। और इस प्रिंसिपल का एम जो है वो ये बताता है कि जो इक्विटेबल सोशियो इकोनॉमिक ऑर्डर है उसको कैसे स्टैब्लिश किया जाए। ठीक है, इसमें अगर हम बात करें आर्टिकल नंबर 38 की, तो इसमें ये सीधा-सीधा कहता है कि जो राज्य है उसे एक ऐसे सोसाइटी की स्थापना करनी है या ऐसी सामाजिक व्यवस्था पे काम करना है जिससे कि क्या हो कि जो सोसाइटी है उसमें न्याय, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक जो चीज़ें हैं उसको न्यायपूर्ण ढंग से किया जा सके, है ना। जैसे कि जो सोशियो सोशल, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल आपका है, जो इनक्वालिटीज है उनको कम से कम किया जा सके। जैसे इनकम हो गई आपकी, स्टेटस हो गया, फैसिलिटीज़ हो गया, अपॉर्चुनिटीज़ हो गए। इसमें मतलब किसी व्यक्ति को किसी भी कारण से उन्हें वंचित ना रखा जाए, सबको समान अवसर मिले, है ना। तो आर्टिकल 38 में इसकी चर्चा की जाती है। फिर आपका आता है आर्टिकल 39। 39 में क्या कहा जाता है कि जो राज्य है वो आजीविका के पर्याप्त साधनों का अधिकार प्रदान करे, जो मतलब कि जो रिसोर्सेज हैं लाइवलीहुड के लिए उनका इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन किया जा सके, मतलब कि समान रूप से जो सामाजिक, जो आपके समाज में जो सामुदायिक संसाधन होते हैं उनका समान रूप से वितरण किया जा सके, है ना, ताकि सबको बराबर रिसोर्सेज मिले, सबको बराबर अपॉर्चुनिटीज़ मिले, जिससे वो अपनी आजीविका को चलाने के लिए पर्याप्त साधन पा सकें, ठीक है। ये ऐसा ना हो कि किसी एक वर्ग विशेष के पास जो वेल्थ है वो कंसंट्रेट हो जाए, किसी एक व्यक्ति के पास उस वेल्थ जो है वो इकट्ठा हो जाए, संपत्ति उसी के पास हो या रिसोर्स जो है, संसाधन जो है वो उसके पास हो, सबको बराबर तौर पे मिले। इसको equal pay for equal work के तौर पे हम समझ सकते हैं, ठीक है, कि जो मतलब कि जितना जो व्यक्ति जितना काम कर रहा है उसके कार्य के आधार पर उसे मानदेय मिले, ना कि उसके किसी भी कास्ट या उसके एज, ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, जेंडर वगैरह को ध्यान में रख के उसके साथ भेदभाव ना किया जाए, है ना। इससे जो लोग हैं उनका उनका जो अधिकार है उसका प्रोटेक्शन किया जा सकता है, है ना। फिर आपका आता है आर्टिकल 41। इसमें जो होता है आर्टिकल 41 कहता है कि ये सिक्योरिटी प्रदान करने की बात करता है किसे, राइट टू वर्क, एजुकेशन और पब्लिक असिस्टेंस। मतलब कोई भी व्यक्ति किसी भी एज का हो, चाहे वो वृद्ध हो, बच्चा हो, या वो बेरोजगार हो, या बीमार हो, या डिसेबल हो, तो ऐसे में इस ऐसी स्थिति में उसके साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव ना किया जाए, उन्हें एक सिक्योरिटी प्रदान की जाए कि अगर ऐसी अवस्था में वो हैं तो उन्हें राइट टू वर्क, एजुकेशन और पब्लिक असिस्टेंस के थ्रू वो जो सर्विसेज हैं प्रोवाइड की जा सके, ताकि वो खुद को उस जो समाज में रहने लायक जो सुविधाएँ हैं, जो सेवाएँ मतलब आवश्यक चीज़ें हैं, वो उनका पूरा हो सके, ठीक है। फिर आपका आता है आर्टिकल 45। ये सीधे सीधे कहता है अर्ली चाइल्डहुड केयर और एजुकेशन को लेकर बात करता है 6 ईयर के एज तक, ठीक है। तो ये आर्टिकल्स महत्वपूर्ण हो जाते हैं, इनको देख लीजिएगा। कभी-कभी डायरेक्ट आर्टिकल नंबर 41 से रिलेटेड पूछ लेता है कि आपका राइट टू वर्क एजुकेशन ये कहाँ पे, कौन से आर्टिकल में है, तो ये सब चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। फिर हम बात कर लेते हैं कुछ एलिमेंट्स होते हैं जो सोशल पॉलिसी में, वो कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो पहला आ जाता है आपका पॉलिटिकल एलिमेंट्स। इसमें आपके जो भी मतलब सोशली एक्सक्लूडेड ग्रुप्स हैं उनको कैसे बेनिफिट पहुंचाया जा सके, है ना, जिनको बहिष्कृत किया गया है उनको कैसे बेनिफिट पहुंचाया जा सके। तो पॉलिटिकल एलिमेंट्स में आपका जैसे रिजर्वेशन पॉलिसी है, ये नीति लाई गई जिसमें उन्हें जो लोग पिछड़े हुए हैं, है ना, जैसे जो लोग अनुसूचित जाति से हैं, जनजाति से हैं, उनके लिए रिजर्वेशन पॉलिसी की बात की गई। तो अभी क्या है, ये उनको एक सरकार ने उस टाइम पे ज़रूरत समझी और वो ले आए, तो ये आपका पॉलिटिकल एलिमेंट्स आ जाता है। फिर आपका आता है इकोनॉमिक एलिमेंट्स। इसमें जैसे हम मनरेगा को ले लें, राइट टू वर्क के तहत इसको guarantee of the right to work के तहत इसको लाया गया, ठीक है, ताकि सबको रोजगार मिल सके जो है। इसके अलावा आपका जो पुअरेस्ट कम्युनिटी है उन पे फोकस करने के लिए, उनके बेटरमेंट के लिए अंत्योदय अन्न योजना लाया गया, जिसमें जो अंत तक, अंत में जो व्यक्ति खड़ा है, मतलब जो लाइन के अंत में खड़ा है, है ना, विकास के अंत लाइन में खड़ा है, उसको भी जोड़ा जा सके, उसको भी मौका दिया जा सके, है ना, उसका भी विकास किया जा सके, अंत वाले व्यक्ति का भी उदय किया जा सके, ठीक है। और इसी प्रकार से अलग-अलग प्रोग्राम्स आ, आते रहे हैं, ठीक है, जो आपके आर्थिक विकास से संबंधित रहते हैं। इसके बाद आपका आता है सोशल एलिमेंट्स। इसमें वो सभी आपके जो नीति वगैरह आ जाते हैं जिसमें जो समाज में जो बुराइयां उनको ख़त्म करते हैं और जो समाज में जिन लोगों को सुरक्षा की आवश्यकता है, संरक्षण की आवश्यकता है, उनको संरक्षण और सुरक्षा प्रदान करते हैं, है ना। अधिकतर आप देखोगे जैसे बच्चे हैं, है ना, महिलाएं हैं, वृद्ध व्यक्ति हैं, या जो मार्जिनलाइज कम्युनिटीज़ हैं उनके साथ जिस प्रकार का उनका शोषण किया जाता है, है ना, उसको रोकने के लिए विभिन्न प्रकार के जो प्रोग्राम्स लाए गए वो आपके सोशल एलिमेंट्स में, मतलब जो नीतियाँ लाई गई वो शामिल हो गए। जैसे कि हम बात करें कि प्रोहिबिशन और रेगुलेशन एक्ट बहुत सारे आए, जैसे सती प्रथा को रोकने के लिए, है ना, जो विडो रिमैरिज है, ऐसे टाइप के बहुत सारे आपको देखने को मिल जाते हैं। ऐसे बहुत सारे आपको प्रोग्राम्स मिल जाएंगे, जैसे आयुष्मान भारत स्कीम है, है ना, तो ये सब आपका इसी में शामिल हो जाता है। आईसीडीएस एक उदाहरण है इसका, है ना, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम, जहाँ पे जो बच्चे हैं उनके लिए ये स्कीम लॉन्च की गई थी, ठीक। अब हम बात कर लेते हैं कि हिस्टोरिकल डेवलपमेंट कैसा रहा सोशल पॉलिसी का, कैसे कैसे जो सामाजिक नीति थी उसका विकास हुआ भारत में। तो सोशल रिफॉर्म कुछ ऑर्गेनाइजेशंस थे जिन्होंने इसकी शुरुआत की, जो उस टाइम पे जो बुराइयां थी, कुरीतियां थी समाज में, है ना, एविल, सोशल एविल्स थे, उनको ख़त्म करने के लिए बहुत सारे प्रकार के जो रिफॉर्म्स मूवमेंट चलाए गए, है ना। सती प्रथा, चाइल्ड मैरिज, ये सारी बहुत सारी समस्याएं थी, है ना, इनको ख़त्म करने के लिए निरंतर जो प्रयास किए जा रहे थे। इसके अलावा हम कुछ मुख्य लोगों को भी ध्यान में दें तो जैसे पंडित ईश्वर चंद्र विद्यासागर हैं, उन्होंने हिंदू विडो रिमैरिज एक्ट के लिए अपना योगदान दिया था। उन्होंने बहुत इसके लिए लड़ाई लड़ी थी, जो विधवाएं थीं उनके पुनर्विवाह के लिए, है ना, तो इनका योगदान रहा। ऐसे बहुत सारे हमारे जो रिफॉर्मर्स रहे हैं उन्होंने बहुत अपना योगदान दिया है सामाजिक नीति के विकास में। इसके अलावा नेटिव मैरिज एक्ट है आपका, जो सिविल मैरिज एक्ट है, इसमें चाइल्ड मैरिज को रोकने के लिए उपाय किए गए हैं ना, 1872 में पास हुआ। फिर प्रार्थना समाज है, प्रार्थना समाज में इंटरकास्ट जो मैरिज था उसको प्रमोट किया गया, है ना, विडो रिमैरिज को आपका प्रमोट किया गया। जो महिलाएं थी, जो डिप्रेस्ड क्लासेस थे, उनको अपलिफ्ट करने के लिए, मतलब उनका उत्थान करने के लिए बहुत सारे तरीके से अपनी कोशिश की गई थी प्रार्थना समाज के द्वारा। फिर दयानंद सरस्वती द्वारा वेद वेदों की ओर लौटो नारा दिया गया ताकि हम अपनी जो हमारी जो पुरानी संस्कृति है, है ना, हमारा जो कल्चर है, जो नॉलेज है हमारा, उसको वापस से लाया जा सके। जो विभिन्न प्रकार के संस्कृतियों से मिलकर कुछ दूसरी चीज़ें जो शामिल हो गई थी उस टाइम पे, जिसके कारण बहुत सारी समस्याओं के कारण सती प्रथा जैसी कुरीतियाँ चल पड़ी थी, उनको ख़त्म करने के लिए जो वेदों की ओर लौटो का नारा उन्होंने दिया था कि हमें अपने वेदों की तरफ जाना चाहिए, वहाँ से हमें अपने जो हमारी संस्कृति है उसको कैसे हम आगे बढ़ाएं सही तरीके से, ये चीज़ इन्होंने इस पर अपना योगदान दिया था, अपनी बात कही थी, है ना। इस प्रकार से जो भी चीज़ें थी, जैसे जो मूर्ति पूजा अनुष्ठान पुरोहित, तो इसका विरोध किया था उन्होंने अपने टाइम पे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसमें आपकी शामिल थी। मेनली इनका यही उद्देश्य था इन सभी का कि सोशल जस्टिस को प्रमोट किया जाए, है ना। सोशल जस्टिस मतलब सामाजिक न्याय, जो इक्वालिटी है ओवरऑल, मतलब जो लोग हैं समुदाय में, जो समाज में लोग हैं, उनका उत्थान किया जा सके, है ना, उन उनकी बेहतरी के लिए काम किया जा सके। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं कुछ पॉलिसीज़ जो हैं वुमेन से रिलेटेड, ये बहुत महत्वपूर्ण है एग्ज़ाम के लिए भी और अपनी जानकारी के लिए भी। समय समय पर बहुत सारी जो सरकार जो आई है अपना, उन्होंने जो विभिन्न प्रकार के अपने कुछ पॉलिसीज़ दिए, कुछ नीतियाँ बनाई, कुछ स्कीम्स लॉन्च की, उसके बारे में बात करेंगे जो महिलाओं के उत्थान के लिए स्पेशली किया गया था। तो सबसे पहले हम अगर बात करें तो national policy for empowerment of women 2001 में आया था। यहाँ पे जो महिलाएं थीं उनके डेवलपमेंट के लिए बात की गई थी और एम्पावरमेंट रिकॉग्नाइज 5 ईयर प्लान्स में जो फिफ्थ 5 ईयर प्लान था वहाँ पे जो महिलाएं थी उनकी जो सोशल इश्यूज से संबंधित जो समस्याएं हैं उनको सही करने के लिए, महिलाओं को सशक्त करने के लिए, है ना, उनको उन समस्याओं से निकालने के लिए इस पॉलिसी में बात की गई थी। प्रमुख नीतियाँ इसमें शामिल थी आपकी, ठीक है। इसके बाद आपका आता है नेशनल कमीशन फॉर वुमेन 1990 में। ये जो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट है उसके माध्यम से इस्टेब्लिश किया गया था और जो सेफ गार्ड जो महिलाएं थी उनके जो राइट्स थे, है ना, उनको किस प्रकार से संरक्षित किया जा सके उसकी बात की गई थी, ठीक है।
फिर आपका जो तिहत्तर और चौहत्तरवां संशोधन हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में, उसमें जो लोकल बॉडीज़ हैं, जैसे पंचायत हो गया है ना, गांव जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पंचायत और नगरीय क्षेत्र में म्युनिसिपालिटीज, यहाँ पे बात की गई थी कि महिलाओं को संरक्षण दिया जा सके ताकि जो लोकल लेवल पे जो डेमोक्रेसी मतलब जो आपके जो समाज से जुड़े हुए और जो राजनीति से जुड़े हुए मुद्दे हैं उनको लेकर जो महिलाएं हैं वो भी जागरूक हों और उनका भी पार्टिसिपेशन बढ़ाया जा सके। इसके लिए जो वन थर्ड सीट थी महिलाओं के लिए, बात कही गई कि वो रिजर्व की जाए ताकि महिलाओं का पार्टिसिपेशन ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाया जा सके, है ना। फिर आपका आता है convention on elimination of all forms of discrimination against women, ये भी 1993 में आया था। मतलब कि महिलाओं के प्रति जितने भी प्रकार की जो आपका डिस्क्रिमिनेशन से संबंधित या जो भी बुराइयां चल रही थी उस टाइम पे, मतलब महिलाओं को प्रताड़ित करने के लिए जो भी तरीके हैं लोगों समाज द्वारा किए गए हैं, इन सबको ख़त्म करने के लिए, ताकि उनकी प्रताड़ना, उनके साथ जो जिस प्रकार का व्यवहार किया जा रहा है उसको ख़त्म करने के लिए ये आपका आ, लाया गया था। इसके अलावा ये सिर्फ केवल एक जगह की बात नहीं है, ग्लोबली मतलब बात कर रहे थे पूरे देश में किस प्रकार से जो महिलाओं के साथ भेदभाव हो रहा है उसको कैसे ख़त्म किया जा सके, उसका उन्मूलन कैसे किया जा सके, इसके लिए भारत सरकार द्वारा अनुमोदित किया गया था विश्व स्तर पर, है ना। लैंगिक समानता को बढ़ाया जाए, महिलाओं को उनके अधिकारों के लिए जागरूक किया जाए, उनके अधिकार प्रदान किए जाए, ये उसके लिए बात करता था। फिर इसका आपका जो नेक्स्ट है ये क्वेश्चन, अब यहाँ पे हम देख लेते हैं, यहाँ इंपॉर्टेंट पॉलिसी जो अभी तक आई है स्कीम्स वुमेन के लिए, इसमें कुछ पॉलिसीज और स्कीम्स की हम बात कर लेते हैं। जैसे हम पहले बात करें बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ की योजना, ये जो आई थी 2015 में, ठीक है। इसका जो एम था कि जी जो आपका डिक्लाइनिंग चाइल्ड सेक्स रेशियो था उसको सही स्तर पे लाने के लिए और जो लड़कियां हैं उनको एम्पावर करने के लिए, है ना, और जो बच्चियां हैं उनके एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए, है ना, जेंडर इक्वालिटी के लिए ये जो स्कीम योजना जो है चलाई गई थी, ठीक है। क्योंकि बहुत ज़्यादा अंतर देखा जा रहा था कि जो चाइल्ड सेक्स रेशियो था उसमें लड़कियों की संख्या जो लड़कों के अगर कंपैरिजन में बहुत कम थी, जिसके कारण बहुत सारी समस्याएं आगे उत्पन्न होने वाली थी और ये चीज़ बहुत खतरनाक हो चुकी थी। यहाँ पे सरकार ने इस चीज़ को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के माध्यम से किया ताकि बच्चों को बड़ा बचाया भी जा सके और उनकी एजुकेशन को बढ़ाया जा सके, उन्हें एम्पावर किया जा सके, ठीक है। फिर इसके बाद आपका आता है महिला शक्ति केंद्र एम एस के 2017।
इसमें जो रूरल वुमेन है, ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएं हैं, उनके कम्युनिटी पार्टिसिपेशन को बढ़ाने के लिए, मतलब जो उनका जो भी लोकल लेवल पे जो भी एक्टिविटीज़ होती है उनको उसमें उनका पार्टिसिपेशन जो भागीदारी है उसको बढ़ाने के लिए, और विभिन्न जो सोशल इश्यूज़ हैं उससे रिलेटेड उनको अवेयरनेस देने के लिए ये महिला शक्ति केंद्रों का स्थापना किया गया, ठीक है। 2017 से स्टार्ट हुआ। इसमें इसका ऑब्जेक्टिव कुछ है, जैसे एम्पावर करना है जो महिलाएं ग्रामीण क्षेत्र की। इसके अलावा ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को सेटअप करने में हेल्प करते हैं स्मॉल बिजनेस है जिससे वो अपनी आजीविका चला सके। इसके अलावा उनके राइट्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज में उनकी हेल्प करना, उनको एम्पावर करने में हेल्प करना, है ना। अवेयरनेस क्रिएट करना, जो गवर्नमेंट के अलग अलग प्रोग्राम्स हैं, स्कीम्स हैं, उसके बारे में महिलाओं को बताने के लिए जो महिला शक्ति केंद्र है वो इस पर मुख्य रूप से काम कर रहे हैं, ठीक है। फिर है आपका वुमेन हेल्पलाइन 2015 में आया था, जिसमें 24 घंटे इमरजेंसी और नॉन इमरजेंसी असिस्टेंस की बात की गई है कि जो वुमेन अफेक्टेड है वायलेंस से, है ना, उनको ये प्रोवाइड किया जा सके। फिर आपका आता है वन स्टॉप सेंटर, 2015 में ये आया था। इसमें जो इंटीग्रेटेड सपोर्ट और असिस्टेंस है महिलाओं को जो आपकी वायलेंस से अफेक्टेड है उनको ये प्रदान करते हैं, ठीक है। इसमें मेडिकल, लीगल और साइकोलॉजिकल सपोर्ट भी दिया जाता है, जैसे काउंसलिंग वगैरह भी इसमें की जाती है जो उन आवश्यकता के अनुसार, ठीक है। और इसे उषा मेहरा जो कमीशन है उनके रिकमेंडेशन पे स्टैब्लिश किया गया था वन स्टॉप सेंटर, है ना, to help victims of sexual assault and ensure speedy punishment to culprits, ठीक है। और इसमें आपका ये हमने बता ही दिया psycho social support and counselling to women and girl, ठीक है। फिर आपका आता है उज्ज्वला स्कीम 2017। इसमें जो है कि ये जो ट्रैफिकिंग होती है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है ना, इसमें महिलाएं और जो बच्चे होते हैं सबसे ज़्यादा इसके शिकार होते हैं। कॉमर्शियल पर्पज के लिए ये लोग यूज़ करते हैं ना, देह व्यापार के लिए। आप देखोगे ये आपको न्यूज़ में भी सुनने को मिलता होगा कि इस प्रकार की जो घटनाएं घटित हो रही है, तो इसको रोकने के लिए उज्ज्वला स्कीम लाया गया था, ठीक है, 2017 में। सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन और रिहेबिलिटेशन सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए जो विक्टिम्स हैं उनको, मतलब कि ये जो इसे रोकने के लिए कमर्शियल सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन और उन, फिर जो बच्चे या जो महिलाएं हैं उनको रिहेबिलिटेशन सर्विसेज प्रोवाइड की जाती हैं ताकि वो दोबारा से अपने जीवन को शुरू कर पाएँ और एक मतलब जो साइकोलॉजिकल या सोशल लेवल पे जो उनका वो जो कट चुके हैं, जो चीज़ें वो झेल चुके हैं, उसको ख़त्म किया जा सके, उनकी हेल्प की जाए कि वो खुद को दोबारा से उस समाज में रहने के लिए मानसिक और सामाजिक तौर पे खुद को प्रिपेयर कर पाए, है ना। तो ये सारी चीज़ें इसमें आपकी शामिल होती हैं।
फिर आपका आता है स्वधार गृह स्कीम 2001 में। ये आपको टेम्प्रेरी अकोमोडेशन प्रोवाइड करता है, फूड और other support services to women, जो महिलाएं जो किसी ऐसी परिस्थिति में हैं जहाँ पे उनके लिए अपना जो बेसिक नीड है वो पूरा करने में समस्या आ रही है, है ना, ऐसे सर्कमस्टांसेस में है या आपके जो वायलेंस से अफेक्टेड है, है ना, इसमें जो लोग भी जिनके साथ भी वायलेंस हुआ है वो लोग शामिल होती हैं, ठीक है। फिर आपका आता है वर्किंग वुमेन हॉस्टल स्कीम जो कि 1972 में आया है। ये जो सेफ और अफोर्डेबल अकोमोडेशन प्रोवाइड करता है जो वर्किंग वुमेन है। इसमें आपकी unmarried, widow, divorced and separated women आ जाएंगी, ठीक है। फिर आपका आता है national mission for empowerment of women 2010 में। ये एम्पावर करता है जो महिलाएं सोशली और इकोनॉमिकली एम्पावर जिनको करना होता है और इनको ऐसा इन्वायरमेंट प्रोवाइड करता है जिससे ये अपना जो सोशल और इकोनॉमिकल जो एम्पावरमेंट है उसको कर सके, अपना डेवलपमेंट कर सके, है ना। फिर आपका आता है support to training and employment programme for women step 2016। ये आपका जो स्किल्स ट्रेनिंग होती है महिलाओं को प्रोवाइड की जाती है, उनको अपॉर्चुनिटीज़ दी जाती हैं ताकि वो ट्रेंड हो जाएं और अपना जो मतलब आजीविका है उसको चलाने योग्य हो जाए, जॉब के लिए प्रिपेयर हों या जो भी वो अपना काम करना चाहती हैं उनके लिए। और ये मार्जिनलाइज कम्युनिटी को स्पेशली फोकस करते हैं। इसके अलावा है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना 2016, एक बहुत ही अच्छी स्कीम है। अंडर अंडर द प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना eligible beneficiary receive a cash incentive, मतलब कि जो भी इसमें महिलाएं होती हैं, प्रेग्नेंट वुमेन होती हैं, उनको तीन जो इंस्टॉलमेंट्स होती है उसमें ये आपका पाँच हज़ार रुपये की जो राशि होती है वो उन्हें प्रदान की जाती है, ठीक है, ताकि उनका जो मैटरनल जो कंडीशन है उसको अच्छा रखा जा सके, जो बच्चा है उसकी हेल्थ को अच्छा रखा जा सके, इसके लिए ये इंसेंटिव प्रोवाइड किया जाता है ताकि न्यूट्रिशन वगैरह या हेल्थ से रिलेटेड जो भी आवश्यकताएं हैं उसको बच्चे की जो जो ज़रूरत है और जो माँ की ज़रूरत है उसको पूरा किया जा सके, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसमें शामिल होती हैं। फिर आपका आता है प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना PMUY। देखिए वो उज्ज्वला योजना और ये दोनों में अंतर है, तो कंफ्यूज मत होइएगा। इसमें क्या किया जाता है, इसमें जो LPG गैस है, लिक्विफाइड जो पेट्रोलियम गैस होता है, वो जो Below poverty line households की महिलाएं हैं उनको वो कनेक्शन प्रोवाइड करते हैं, है ना। तो ये इसमें शामिल हो जाता है ताकि क्योंकि अधिकतर जो बिलो पॉवर्टी लाइन की महिलाएं हैं उनका जो चूल्हा होता है वो लकड़ी या इस प्रकार से वो प्रयोग करते हैं, जिससे प्रदूषण भी बढ़ता है और महिलाओं को भी समस्या, विभिन्न प्रकार की समस्याएं हो रही थी। तो इसको ख़त्म करके एलपीजी को बढ़ावा देने के लिए गवर्नमेंट ने ये स्कीम लॉन्च किया था, ठीक है, ताकि वो हेल्थ हजार्ड्स से संबंधित जो भी समस्याएं हैं उनको ख़त्म किया जा सके, ठीक। तो ये इसमें आपका शामिल होता है। इसके बाद आपका आता है C box, sexual harassment electronic box 2017। ये क्वेश्चन भी आया था, सी बॉक्स का फुल फॉर्म पूछा गया था। तो सी बॉक्स क्या है? तो ये आपका ऑनलाइन जो कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम है होता है, ठीक है, जो कि ministry of women and child development द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। और यहाँ पे ये प्लेटफॉर्म है जहाँ पे महिलाएं जो हैं अपना कंप्लेन कर सकती हैं फाइल, ठीक है, जो सेक्सुअल हरेसमेंट से रिलेटेड है वर्क प्लेस पे जो भी इस प्रकार की समस्याएं हैं वहाँ पे वो बता सकती हैं, सेक्सुअल हैरेसमेंट वगैरह हो गया, तो ये आपका इसमें शामिल होता है, ठीक है। इसमें आपकी कॉन्फिडेंशियलिटी बनी रहती है, इसका ख्याल रखा जाता है। फिर आपका आता है सुकन्या समृद्धि योजना, ये भी 2015 में आया था। ये जो है आपका बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के तहत ही एक योजना है, जिसमें जो गर्ल चाइल्ड है उस उनके पेरेंट्स द्वारा जो उनकी लड़की होती है, जो डॉटर होती है, उसके फ्यूचर एजुकेशन और मैरिज के लिए सेविंग्स को प्रमोट करने के लिए ये किया गया है, ठीक है। तो ये कुछ मुख्य रूप से जो प्रोग्राम्स थे हमने इनके बारे में जाना, स्कीम्स के बारे में। इसके अलावा हम और आगे और भी जो स्कीम्स है उसको समझेंगे, जानेंगे। इसके अलावा आप अपनी तरफ से भी कुछ चीज़ें ऐड ऑन कर सकते हैं, ठीक है, जो आपको ज़रूरत लगता है इसके अकॉर्डिंग नोट्स में अपने ज़रूर ऐड कर लीजिएगा। और आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा अपना कमेंट ज़रूर करिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करिएगा। And thank you for watching.